14.2.3 राजियों का पुनर्गठन और राज्य पुनर्गठन आयोग भारत एक संग्य राज्य बनेगा और उसके तहत राज्य सरकारे होंगी यह तो सम्विधान में निधारित किया गया था लेकिन यह राज्य किस आधार पर बनेंगे यह प्रश्न बना हुआ था स्वतंत्रता आंदोलन के समय एक प्रमुख मांग यह रही कि राज्यों को प्रमुख शेत्रे भाषा के आधार पर गठित करना चाहिए एक भाषा बोलने वाले जो कई राज्यों में बटे हुए थे वे एक राज्य बनाना चाहते थे लेकिन स्वतंत्रता प्राप्ती के समय कॉंग्रेस नेताओं की सबसे प्रमुख चिन्ता देश को एक बनाये रखना था क्योंकि उस समय देश धर्म के आधार पर विभाजन से गुजर रहा था उनको यह लगा कि इस समय देश में एक्ता की भावना की जरूरत है ना कि भाशा के आधार पर आपसी वेमनस से सम्विधान सभाने 1948 में भाशाई राज्य पर एसके दर के नित्रुत में आयोग की न्यूक्ती की दर आयोग ने इस समय इस मांग को उठाने के खिलाफ अपनी राय दी क्योंकि इस से राश्ट्रिय एक्ता को खत्रा और प्रशासन को आसुविधाजनक इस्थिती का सामना करना पड़ सकता था लेकिन देश के विभिन इलाकों में भाशाई राज्य इस्थापित करने के लिए विशेशकर महराष्ट और आंध्र प्रदेश में व्यापक जनांदोलन चलने लगे 1952 में तेलगू भाशी स्वतन्तिता सेनानी पोट्टी श्री रामुलू ने अलग आंध्र राजी के समर्थन में आमरन अंशन शुरू कर दिया और लगातार 58 दिनों तक अपनी मांग पर डटे रहने के बाद उनकी मृत्यू हो गई उनके मृत्यों के बाद प्रतिक्रिया के रूप में तेलगू भाशी इलाकों में व्यापक हिंसा हुई पुलिस फारिंग में बहुत से रोग मारे गये इस घटना के बाद सरकार जुग गई और उसने अलग आंध्र प्रदेश की मांग को मान लिया अक्टूबर 1903 में अलग आंध्र प्रदेश अस्तित्तों में आ गया इसके साथ ही मद्रास प्रांत का शेस इलाका तमिल भाशी राज्य बन गया एक अलग राज्य के गठन के रूप में आंध्र प्रदेश की सफलता ने अन्य समुहों को ज्यादा पुर्जोर तरीके से अपनी मांग को पेश करने के लिए उकसाया हर शेत्र में कई भाशाय बोली जाती थी किसे राज्य बनाने का आधार बनाए और उसमें भाशाई अलप संख्यकों को क्या अस्थान हो ये प्रश्णी बहुत उलजा देने वाले थे और उनको लेकर व्यापक आंदोलन भी शुरू हो रहे थे सरकार को विवश होकर एक राज्य पुनर गठन आयोग बनाना पड़ा जिसे इस तरह की मांगों की समिक्षा के लिए अपनी सिफारिश सोपनी थी आयोग ने अपनी सिफारिश 1905 में दी और उनको मोटे तोर पर मान लिया गया और उनके आधार पर राज्यों के गठन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई अंतता भारत के राज्यों को प्रादेशिक भाषाओं के आधार पर गठित किया गया